हेलो दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम लोग एक नए टॉपिक को कवर करने वाले हैं, क्योंकि बहुत लड़कों को ये प्रॉब्लम हो रहा था कि भाई हम लोग का जो डीजी शिपिंग का प्रोफाइल है, डायरेक्टर जनरल ऑफ शिपिंग का प्रोफाइल, वहाँ पर हम लोग फ़ोटो और सिग्नेचर अपना कैसे अपलोड करें, हम लोग को दिक्कत हो रही है। और फ़ोटो और सिग्नेचर का गाइडेंस कैसा होना चाहिए, यानी कैसा फ़ोटो अपलोड करें और कैसा सिग्नेचर अपलोड करें। क्योंकि आप अगर अपना टार बुक निकालेंगे या अपना वॉच कीपिंग सर्टिफिकेट या अपना डीसी निकालेंगे, तो अगर फ़ोटो और सिग्नेचर डीजी के गाइडेंस के अगेंस्ट होगा, यानी डीजी शिपिंग जैसे गाइड दिया हुआ है कि ऐसे आपका फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है, अगर आपने वैसा फ़ोटो और सिग्नेचर डीजी के प्रोफाइल पर अपलोड नहीं किया है, आप अपने प्रोफाइल पर जाकर डीजी शिपिंग के ऑफिशियल वेबसाइट पर, तो आपका डीसी भी आने में दिक्कत होगा और आपकी माने कोई भी सर्टिफिकेट इशू होने में दिक्कत होगी। तो हम आज आपको लाइव करके दिखाएंगे कि फ़ोटो और सिग्नेचर कैसे अपलोड करना चाहिए, ताकि आगे चलकर आपको भविष्य में कोई दिक्कत ना हो। और दोस्तों ये फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड एक ही टाइम में होगा, ठीक है। अगर अभी आप अपलोड कर देंगे फ्रेशर, तो फिर सिग्नेचर भी अभी ना आप अपलोड कर देंगे फ्रेश, तो फिर अगर मान लीजिए कि आपको दिक्कत हो गया कि नहीं मैंने तो फ़ोटो गलत अपलोड कर दिया और सिग्नेचर भी गलत अपलोड कर दिया है, तो चलिए मैं फिर से री अपलोड कर देता हूँ, तो फिर से री अपलोड करने में बहुत झमेला होगा। फिर डीजी को मेल कीजिए, फिर लिंक आएगा, फिर लिंक पर जाकर उसको सबमिट कीजिए, फिर तीन फ़ोटो लाइव खींचिए, वो भी सबमिट होगा कि नहीं। तो मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप एक ही टाइम कीजिए, लेकिन आराम से कीजिए। तो सबसे पहले आप समझिए कि फ़ोटो का सैंपल कैसा होना चाहिए। तो देखिए फ़ोटो दिखाई दे रहा है आपको, ऐसा फ़ोटो आप खिंचवाइएगा, यानी वाइट शर्ट वाइट बैकग्राउंड। अगर आपके पास कोट है तो कोट डाल लीजिए, लेकिन जो अंदर का शर्ट होना चाहिए वो आपका वाइट होना चाहिए, और जो बैकग्राउंड होना चाहिए वो वाइट होना चाहिए, और आपका जो फेस होना चाहिए, फेस वो आपका पूरा फेस दिखना चाहिए विथ सेव, माने क्लीनिंग एकदम पूरा आपका जो सेविंग होना चाहिए, यानी फेस होना चाहिए एकदम क्लीन होना चाहिए, वैसा आप फोटो खिंचवाइए जैसा इस सज्जाद अंसारी जी का फोटो है। उसके बाद सिग्नेचर की हम लोग बात कर लें तो सिग्नेचर आपको दिखाई दे रहा है, देखिए ऐसा सिग्नेचर होना चाहिए, वाइट पेज पर ब्लैक पेन से एकदम साफ होना चाहिए। अब इन्होंने कैपिटल लेटर में किया है तो आप मत समझिएगा कि आपको भी कैपिटल लेटर में करना है। जैसे आपने पासपोर्ट में साइन किया है सेम वैसा ही आपको साइन करना है वाइट पेज पर और ब्लैक पेन से, वो भी ब्लैक पेन जो होना चाहिए डॉट पेन होना चाहिए, जेल पेन नहीं होना चाहिए। जैसा पासपोर्ट पर साइन किया है वैसा ही होना चाहिए। मैंने सिंपल आपको बता दिया। अब चलिए मैं आपको डीजी शिपिंग के ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलता हूँ और वहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि कैसे आपको अपना पास, अ, कैसे आपको अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। और दोस्तों मेरा जो दूसरा चैनल है उसका नाम है Ansari Gs Academy, तो उसको भी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपको जीके जीएस मैथ रीजनिंग से रिलेटेड आपको जानकारी मिलती रहेगी। और अभी तो स्पेशल Indian coast guard का प्रैक्टिस सेट वहाँ पर चल रहा है, क्योंकि Indian coast guard का एग्जाम होने वाला है, तो उसको भी जाकर आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको बताया था पहले उसका डेमो समझ लीजिए, ठीक है। जो सिग्नेचर होना चाहिए आपका इस वर्जन में होना चाहिए। देखिए अब ये नहीं है कि ये कैपिटल किया है, ये मेरे जो दोस्त हैं सज्जाद अंसारी, ये ज़रूरी नहीं है कि ये जो कैपिटल किया है आपको कैपिटल ही करना है, आपका पासपोर्ट में जैसा साइन है वैसा ही करना है। इन्होंने अपना पासपोर्ट में ऐसा किया है तो इन्होंने ऐसा किया है। वाइट पीछे वाला बैकग्राउंड होना चाहिए और ब्लैक पेन से आपका साइन होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद फ़ोटो की बात कर लेता हूँ तो देखिए फ़ोटो उन्होंने कैसा खिंचवाया है, तो टोटल देखिए जो फेस है उनका साफ दिखाई दे रहा है और सेविंग वगैरह करके आप खिंचवाइएगा, ठीक है। माने अब ये नहीं है कि आप सेविंग करबे कीजिएगा, माने जो लड़के सेविंग करते हैं और सेविंग करके खिंचवाइएगा तो अच्छा इफेक्ट पड़ेगा, माने फेस आपका अच्छा आएगा। अब जिनके धर्म के खिलाफ है कि नहीं सेविंग नहीं किया जाता वो कोई बात नहीं, अपना करवा सकते हैं माने, लेकिन अगर आप सेविंग करते हैं तो सेविंग करवा कर ही फ़ोटो खिंचवाइएगा। और वाइट शर्ट पहनिएगा, देखिए इन्होंने वाइट शर्ट पहना है, अगर आपके पास कोट वगैरह हो तो कोट भी पहन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन याद रखिएगा बिना कोट का खिंचवाइएगा तो वाइट शर्ट होना चाहिए, वाइट शर्ट और वाइट बैकग्राउंड और सेवेंटी परसेंट फेस कवर होना चाहिए, तो ऐसा फ़ोटो होना चाहिए, ठीक है। ये मैंने दोनों एग्जाम्पल आपको दे दिया, साइन ऐसा होना चाहिए और फ़ोटो ऐसा होना चाहिए। अब चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे अपलोड किया जाता है, ठीक है। तो जनरली आपको करना नहीं है, अपने फायरफॉक्स मोजिला ब्राउज़र में आ जाना है, ठीक है। आने के बाद डीजी शिपिंग का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका नाम है W W W dot D G shipping dot G O V dot in, वहाँ पर आपको जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको यूज़र नेम दिखाई दे रहा है और यहाँ पर पासवर्ड दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यूज़र नेम और पासवर्ड आपको फिल करना है, तो ठीक है। तो मैं हिडन करके फटाफट यूज़र नेम और पासवर्ड फिल करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मैंने यूज़र नेम और पासवर्ड फिल करके इनका नाम मोहम्मद सज्जाद अंसारी आ गया। अब इनका मैं फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पर ये वाला कॉर्नर, ये वाला कॉर्नर आपको दिखाई दे रहा है, अपडेट सी फेरर प्रोफाइल, ठीक है। तो इसी पर आपको क्या करना है, टैप करना है। टैप करने के बाद ये आपका ओपन हो गया, ठीक है। ओपन जैसा ही हो रहा है, आप अपने नीचे आइए, सेव एंड नेक्स्ट कीजिए, ठीक है। फिर नीचे आइए, नेक्स्ट कीजिए, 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 फिर नीचे नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद देखिए ये आपका लास्ट वाला प्रोफाइल आ गया, ठीक है। दिखाई दे रहा है आपको लास्ट ये आपका प्रोफाइल आ गया, ठीक है।
फ़ोटो और सिग्नेचर का गाइडेंस भी यहाँ पर दिया है, ठीक है। और बोल रहा है कि जो फ़ोटो होना चाहिए एकदम प्रॉपर अपडेट होना चाहिए। Photo must be recent passport size colour print out, the colour picture must be taken against the light colour perfect with the white background, white background में होना चाहिए। The candidate should be looking straight at the camera with the relax face, एकदम नॉर्मल तरीका से फेस होना चाहिए। ये सिग्नेचर क्या बोला गया है, signature will be white paper with blank ink pen से करना है। Signature must be sign only the one applicant not by the other person, आप ही को करना है। इसका डायमेंशन इतना होना चाहिए। Signature will be highlight and scan not be entire page, हमारे हाईलाइट की तरह होना चाहिए। ये सब पढ़ने के बाद आपको इसको स्लोट करना है और नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है डॉक्यूमेंट, सेलेक्ट डॉक्यूमेंट, तो ये जो टैब है ना सेलेक्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप फ़ोटो अपलोड कर रहे हैं तो फ़ोटो वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो मैंने फ़ोटो पर क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ब्राउज़र, तो ब्राउज़र पर आपको क्लिक कर देना है। ब्राउज़र पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपको ये नीचे लेके आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर सज्जाद फ़ोटो मैंने किया है, तो इनको मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है अपलोड, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अपलोड वाले ऑप्शन पर कर देना है क्लिक। जैसे ही अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, देखिए ये फ़ोटो हो गया इनका अपलोड, दिखाई दे रहा है आपको ये फ़ोटो कितना अच्छा से अपलोड हो गया, ठीक है। और देखिए ये टाइम भी और डेट भी बता दिया, ठीक है। अब चलिए मैं यहाँ से, अब मेरे को करना है सिग्नेचर अपलोड, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। देखिए मैंने फ़ोटो अपलोड कर दिया तो अब फ़ोटो का ऑप्शन नहीं आएगा, अब किसका ऑप्शन आएगा, सिग्नेचर का। तो यहाँ पर जो सिग्नेचर का ऑप्शन है, मैं सिग्नेचर वाले ऑप्शन पर जो अपलोड कर दीजिएगा उसका ऑटोमेटिक यहाँ से लिस्ट ख़त्म हो जाएगा। तो सिग्नेचर पर मैंने कर दिया। अब यहाँ पर याद रखिएगा सिग्नेचर की जगह फ़ोटो और फ़ोटो की जगह सिग्नेचर, तो फिर मुश्किल होगा, तो ध्यान से कीजिएगा। उसके बाद हम लोग सेलेक्ट ब्राउज़र पर करते हैं। ब्राउज़र पर करने के बाद देखिए इनका सिग्नेचर है, तो यहाँ पर मैंने सिग्नेचर कर, कर दिया। और सिग्नेचर करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अपलोड। याद रखिएगा दोस्तों, एक ही बार फ़ोटो अपलोड होगा और एक ही बार सिग्नेचर अपलोड होगा, बार बार नहीं होगा, तो ध्यान से आपको अपलोड करना है। यहाँ पर मैं कर देता हूँ अपलोड। अपलोड जैसे ही किया तो देखिए इनका एमडी सज्जाद अंसारी, इनका सिग्नेचर भी क्या हो गया, अपलोड हो गया। तो फोटो भी अपलोड हो गया, सिग्नेचर भी अपलोड हो गया। यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं तो देखिए फ़ोटो और सिग्नेचर का ऑप्शन क्या हो जा रहा है, हट जा रहा है। तो दोस्तों कितना आसान है, आप जाइएगा साइबर कैफ़े में या कहीं से एजेंट को पकड़िएगा तो आपसे कितना पैसा चार्ज करेगा कोई नहीं जानता है, लेकिन इस तरीक़ा से आप आसानी से अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों फ़ोटो ऐसा ही खिंचवाइएगा और सिग्नेचर एकदम ऐसा ही क्लियर एंड साफ़ सुथरा कीजिएगा। तो दोस्तों मैंने आई थिंक आपको बता दिया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं है, आपको Merchant navy से रिलेटेड जानकारी मिलती रहेगी। तो thank you so much for watching this video.